नमस्कार दोस्तों, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हनुमान जयंती के शुभ अवसर पर आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, हनुमान जी पल में अपने सभी भक्तों के संकटों को दूर करने वाले हैं। दोस्तों, हनुमान जयंती पर हनुमान जी की इस कथा को जो मैं सुनाने जा रही हूँ, जरूर सुने। हनुमान जयंती पर हनुमान जी की कहानी एवं पूजा विधि सुनने मात्र से आपकी हर इच्छा जरूर पूरी। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। दोस्तों, हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि आप फेसबुक पर भी हमारे साथ जुड़ सकें, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। दोस्तों, कथा को पूरी सुने। पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय श्री हनुमान जरूर लिखें। दोस्तों, हनुमान जयंती पर हनुमान जी को सिंदूर और लाल फूल जरूर चढ़ाएं। हनुमान जी के सामने घी का दीपक जगाएं और हनुमान जी को चूरमे का भोग भी जरूर लगाएं। हो सके तो हनुमान जी को लाल लंगोट चढ़ाएं और लाल रंग की ध्वजा हनुमान जी को चढ़ाएं। ध्वजा का मतलब होता है लाल रंग का झंडा। दोस्तों, अब मैं आपको हनुमान जी की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। इसे ध्यानपूर्वक सच्चे भाव के साथ सुनिए, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। बोलो संकट मोचन हनुमान की जय। एक बार एक गरीब महिला थी जो हमेशा हनुमान जी की पूजा किया करती थी और वह पूजा करने के बाद हनुमान जी को भोग लगाती और भोग लगाने के बाद ही अन्न जल ग्रहण करती थी। दोस्तों, वह महिला हर रोज हनुमान जी के लिए एक रोटी का चूरमा बनाती और कहती, लाल लंगोटी हाथ में घोटी, मैं आपको खिलाऊं, खाइए रोटी। दोस्तों, जब वह ऐसा कहती और फिर ही हनुमान जी को भोग लगाती। यह आदत उसकी बचपन से ही थी।
दोस्तों, पहले तो सब कुछ ठीक चलता रहा। जब उसके बेटे की शादी हुई तो एक दिन उसकी बहू अपनी सास से बोली, माताजी, घर में खाने को रोटी नहीं और आपको हनुमान जी को भोग लगाने की पड़ी है। वह बुढ़िया नहीं मानी, क्योंकि वह तो ऐसा बचपन से करती आ रही थी। दोस्तों, जब वह नहीं मानी तो बहू ने अपनी सास को एक कमरे में बंद कर दिया। छह दिन बीत गए। वह महिला बेचारी भूखी प्यासी कमरे में पड़ी रही। तब सातवें दिन उस महिला के कमरे में एक ब्राह्मण के रूप में स्वयं हनुमान जी प्रकट हुए और बोले कि हे बुढ़िया, इस भोजन को ग्रहण कर। और वह खुद भी उसी मंत्र को बोले जो बुढ़िया बोलती थी। तब वह बुढ़िया बोली कि मैं ये खाना नहीं खा सकती। तो हनुमान जी बोले, तुम इस भोजन को क्यों नहीं खा सकती? तब महिला बोली, क्योंकि आज तो मुझे आप भोजन खिला जाएंगे और कल मुझे भोजन कौन कराएगा। तब वो ब्राह्मण बने हुए हनुमान जी बोले कि मैं तुम्हें रोज भोजन करवाने आऊंगा। तब महिला ने खाना खाना स्वीकार कर लिया। उधर बुढ़िया के बेटे की नौकरी चली गई और वे खाने के लिए मोहताज हो गए। तभी उस बहू को अपनी सास का ख्याल आया और वह बुढ़िया के कमरे में आई और उसने देखा कि वह महिला तो कुशल पूर्वक थी और भोजन कर रही थी। ऐसा देखकर बहू को बहुत गुस्सा आया और ताना मारने लगी और कहा, क्यों सासू जी, अब मंदिर नहीं जाओगी क्या? भोग नहीं लगाओगी हनुमान जी को? तब सासू माँ बोली, मैं तो मरते दम तक मंदिर भी जाऊंगी और हनुमान जी को भोग भी लगाऊंगी। तब बहू ने अपनी सासू माँ से भोजन के बारे में पूछा कि ये भोजन आपके पास कहाँ से आया? तब सासू माँ ने बहू को हनुमान जी की कृपा के बारे में बताया। तब बहू ये बात सुनकर अपनी सासू माँ के पैरों में पड़ गई और उनसे माफी मांगने लगी। और इसके बाद दोनों सास बहू मिलकर प्रतिदिन हनुमान जी को भोग लगाने लगी।
हे हनुमान जी, जैसे आपने उस महिला पर कृपा की, सब पर करना। बोलो पवन पुत्र हनुमान की जय, संकट मोचन हनुमान जी की जय।
आरती कीजे हनुमान लला की, दुष्ट दलन रघुनाथ कला की। जाके बल से गिरिवर कांपे, रोग दोष जाके निकट न झापे। अंजनी पुत्र महाबलदाई, संतन के प्रभु सदा सहाई। देवीरा रघुनाथ पठाए, लंका जारी सिया सुधिलाए। लंका सो कोट समुद्र सिखाई, जात पवन सुत बार न लाई। लंका जारी असुर सनहारे, सिया राम जी के काज सवारे। लक्ष्मण मूर्छित परे सकारे, आनिस जीवन प्राण उमारे। पैठी पाताल तोरियम कारे, अहि रावण की भुजा उखारे। बाएं भुजा असुर दल मारे, दहिने भुजा संत जन तारे। सुर नर मुनि जन आरती उतारे, जय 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 हनुमान उचारे। कंचन धार कपूर लो छाई, आरती करत अंजना माई। जो हनुमान जी की आरती गावे, बसी बैकुंठ परम पद पावे। आरती कीजे हनुमान लला की, दुष्ट दलन रघुनाथ कला की।
बोलो पवन पुत्र हनुमान की जय, संकट मोचन हनुमान जी की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।